हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो ये सुबह से ही मेरा ब्लॉग स्टार्ट हो गया है। गर्मी की वजह से मैं बाहर लेटती तो ये साइड में मेरी सिस्टर लेटी हुई थी। सुबह उठ के सबसे पहले आ, मैं बेड ही बनाती हूँ अपना, तो वो चली गई है वॉशरूम और मैं सारे अपने जो भी कपड़े हैं, जो चादर वगैरह, उनको तय करके रख देती हूँ। और अंदर की तरफ बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, जैसे बारिश का मौसम होता है तो अंदर तो बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा ठंडक सी लगती है, अन्यथा अदरवाइज़ जैसे धूप निकलती है ना तो अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है। तो हम लोग ये इधर ही लेटना पड़ता है। तो ये जो मेरा रूम है वो रेंटेड रूम है, मतलब किराए का घर है। तो आप देख सकते हैं इस तरह की अगर फोल्डिंग है आपके पास, और इसमें पहले तो एक कैप लगे हुए आते हैं, अगर कैप नहीं लगे हैं तो इस तरह से आप कोई भी कपड़ा हो इस तरह से लगा सकते हैं, जो आपका फ़र्श वगैरह हो उस पर कोई इफ़ेक्ट नहीं करेगा। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सही रहेगा। सारे उसमें मैंने इस तरह से लगा रखा है, क्योंकि जब ये फोल्डिंग आई थी तब तो इसमें लगे आए थे, थोड़े दिन यूज करने के बाद वो जो कैप होते हैं वो निकल जाते हैं। तो और ये फोल्ड करके मैं अंदर ही रख देती हूँ, जब मैं लेटती हूँ तब ही मैं इसको बाहर डालती हूँ, क्योंकि फिर जगह नहीं है ना, किचन के जस्ट सामने मुझे लेटना पड़ता है। छोटा सा रूम है, बहुत सारी चीज़ें एडजस्ट करनी पड़ती हैं। रूम वालों को यही बहुत परेशानी होती है जिनके छोटे घर हैं, छोटे रूम हैं, हर एक चीज़ को उन्हें मेंटेन करके रखना होता है। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ होम मेड कॉलिन। तो यहाँ पर अगर आपके पास कोई भी शैम्पू हो, क्लिनिक प्लस हो, किसी भी तरह का शैम्पू हो, तो आप पानी में इस तरह से शैम्पू मिला लीजिए। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जैसा जिस तरह का कॉलिन का कलर होता है ना, इसलिए इस तरह का मैंने ये शैम्पू डाला है। और इसमें डालना है आपको आधा कटा हुआ नींबू, जिस जितनी मात्रा में आप बनाना चाहें उतनी मात्रा में आप बना सकते हैं। और नींबू डालने से बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा पावरफुल हो जाता है। और इस इसमें मैंने डाला है एक ढक्कन के लगभग बराबर इसमें मैंने विनेगर डाल दिया है। और तीनों चीज़ें मिला के आपको मिक्स करनी है, बहुत अच्छे से इनको मिक्स करना है ताकि ये शैम्पू पूरी तरह से पानी में मिक्स हो जाए। उसके बाद आपके पास कोई भी स्प्रे बॉटल हो, ये मेरे पास कॉलिन की खाली बॉटल थी तो इसमें क्या किया मैंने, इसी में मैं भर दूंगी। और इस तरह की अगर आपके पास बॉटल हो छोटी सी तो आप इसमें भर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में बनाया तो कॉलिन की बॉटल बड़ी होती है तो उसमें आप डाल सकते हैं। और जो भी आपके जहाँ भी आप जिस चीज़ को आप साफ़ करना चाहें तो आप देख सकते हैं ये फ़र्श है, इसको मैं आपको पहले स्प्रे करके दिखा रही हूँ। काफ़ी अच्छे से साफ़ हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। एक बार आप ट्राई करके देख सकते हैं, ये होम मेड है, काफ़ी अच्छा है। तो फ्रिज को मैं एक दो दिन में ऊपर की तरफ बहुत ज़्यादा गंदा होता है, बाहर से कुछ ऐसे ही क्लीन कर देती हूँ। और जब मैं डीप क्लीन करती हूँ तो इसे पंद्रह दिनों बाद करती हूँ। और जब भी आप साफ़ करें तो फ्रिज को बंद कर कर ही करें, आ, मतलब ऐसे नहीं चालू रहे उस पर या आप साफ सफाई करने लगें तो हो सकता है करंट वगैरह ना आ जाए। तो बरसात का मौसम वैसे भी चल रहा है, तो इसलिए पूरा अपना जो भी स्विच ऑफ कर कर ही ये सारे काम करें।
और ये जो बनाया है इससे आप स्प्रे कर सकते हैं। मैंने पहले वो क्लिप कुछ ऐड नहीं हो पाती हैं, पता नहीं क्या है, खुद से ही मैं शूट करती हूँ तो मैं सोचती हूँ ऑन हो गया है कैमरा, लेकिन कभी-कभी वो ऑन ही नहीं होता, कुछ स्किप हो जाती हैं चीज़ें। तो मैंने सबसे पहले इस पर स्प्रे कर दिया था पूरे इस पर, और थोड़ा एक दो मिनट तक मैंने वेट किया और उसके बाद मैंने ये सब साफ़ कर दिया। और इसी तरह से आपको करना है, पूरा ऐसे ही स्प्रे आप कर देना। तो एक दो मिनट बाद आप साफ़ करना तो बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएगी, सारी गंदगी एकदम क्लीन हो जाएंगी सारी चीज़ें। अपनी टीवी वगैरह साफ़ करना चाहें तो टीवी वगैरह भी साफ़ कर सकते हैं। और अंदर की तरफ से भी मैंने इसको थोड़ा थोड़ा सा साफ़ कर दिया। I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा करे तो प्लीज़ अगर अच्छा लगे, कोई भी चीज़ आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को लाइक करना। तो और वीडियो आप अपने फ्रेंड और सभी परिवार में, फैमिली में मतलब सेंड कर सकते हैं, जिससे मेरे जल्दी जल्दी बन के हो जाएंगे। और सारा काम करने के बाद में यहाँ मैंने चढ़ा दी है चाय, क्योंकि चाय के बिना तो मेरी ज़िंदगी ही अधूरी है। जब कभी मैं ज़्यादा काम वगैरह करूँ या कुछ भी करूँ तो बीच में मुझे एक चाय मिल जाती है, पता नहीं क्यों मैंने एनर्जी सी महसूस होती है। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे आगे बढ़ाना।